हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, आज 30 नवंबर मंगलवार का दिन है। ऐसे में कुम्भ राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहने वाला है आज का दिन? कुम्भ राशि के जातकों को आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से ज्यादा सफलता, मान सम्मान, कर्तव्य में वृद्धि हो सकेंगे? आप अपने कार्य क्षेत्र में किस प्रकार से बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं और किस प्रकार से बड़ी खुशखबरी को पा सकोगे? आप लोगों का लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है और किस प्रकार से जीवन के परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेंगे? आप लोगों के जीवन लाभकारी स्थितियों का निर्माण किस प्रकार से होने वाला है और किस प्रकार से बड़ी खुशखबरी को पाने वाले हैं, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके सभी मुरादें पूरी होंगी। आपके जीवन में एक ऐसा राजयोग का निर्माण हो रहा है जिसके कारण आपके जीवन के सभी प्रकार की परेशानी का अंत होंगे। आप अपने जीवन में नई मिसाल को स्थापित करते हुए आगे बढ़ सकते हैं तथा आपके जीवन में होने वाले परिवर्तन भी आपके लिए बेहद ही खास और आनंददायक रह सकते हैं। शिक्षा, नौकरी और व्यापार के क्षेत्र में आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकती है तथा आप किसी नए कार्य के बारे में विचार कर सकते हैं। स्वादिष्ट व्यंजनों का आनंद ले सकोगे। आपके कामकाजों की प्रशंसा होंगी। कुछ लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे। आप अपने सोचे हुए कार्य को पूरा करने की कोशिश में लगे सकते हैं और आप कुछ नए लोगों से दोस्ती कर सकते हैं। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आ सकती है। आपको अपना सच्चा प्यार मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन भी आपका सुखमय रह सकता है। जिसमें आपको व्यापार व्यवसाय में धन लाभ के बड़े शर्त होंगे। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की परेशानी का खात्मा होंगे। आपका पारिवारिक जीवन भी आनंद में और काफी खुशहाल रहेगा। आपके व्यापार का विस्तार होने से आपको करोड़ों का लाभ हो सकता है। घर परिवार की परिस्थितियां काफी अच्छी होंगी और शांतिदायक वातावरण रह सकता है। आपका यह समय बहुत ही शुभ रहेगा। आपके जीवन में शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी और आसमान के सितारे के मुताबिक आपकी किस्मत भी चमकने वाली है। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आप लोगों के घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में चल रहे दुखों का नाश होगा। आपके सोचे समझे सभी महत्वपूर्ण कार्य पूरे होंगे। आपके अच्छे व्यवहार से लोग बहुत ही खुश होंगे। छात्रों को शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिल सकती है और कुछ महत्वपूर्ण लोगों से संपर्क बन सकते हैं। आपके द्वारा किया गया पुराना निवेश भी फायदेमंद साबित होंगे, जिनसे आप अपने व्यापार व्यवसाय में बड़े धन लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। आपके सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होंगी और कार्य क्षेत्र में आपके सोचे गए कार्य पूरे होंगे। किसी शुभ कार्य को करने के लिए आप विदेश यात्राओं पर जा सकते हैं। आपके इच्छा अनुसार आपके जीवन साथी को मिल सकता है। आपका शुभ समय शुरू हो चुका है। आपके रुके हुए कार्य भी तेजी से बनेंगे। घर में खुशियां और कई नए शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होंगी। आप अपने जीवन में सभी तेजी से प्रगति करके आगे बढ़ सकते हैं। आपको हमेशा खुश रहने की जरूरत होगी। जीवन साथी के बीच चल रहे मतभेद दूर होंगे। नौकरी के क्षेत्र में आपका प्रभाव बढ़ सकता है। बेरोजगार युवाओं को अच्छा रोजगार मिल सकता है। पुराने अटके बिगड़े कार्य भी आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपने जो भी कार्य का आयोजन किया है उनको भी पूरा कर सकते हैं। आपके जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी तथा कार्य क्षेत्र में आपके सोचे गए कार्य पूरे होंगे। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की परेशानी समाप्त होंगी। आप लगातार सफलता के नए कीर्तिमान को स्थापित कर सकते हैं। परिवार में माता पिता का सहयोग मिल सकता है। बार बार लगातार किया गया प्रयास भी आपके लिए लाभदायक सिद्ध होंगे। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार की विनाशकारी शक्तियों का अंत होंगे। जितना आप गरीब और जरूरतमंद लोगों की भलाई के लिए कार्य करेंगे उतनी ही तेजी से प्रगति करते हुए समाज में कामयाबी को हासिल कर सकते हैं। आपके प्रेम संबंधों में मजबूती होंगी। जो लोग विद्यार्थी वर्ग के हैं वे शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं बाहर घूमने फिरने जा सकते हैं। आपका नौकरी में प्रमोशन होता हुआ नजर आ सकता है। आप लगातार सफलता को हासिल कर सकते हैं और आपका आने वाला समय आपके लिए काफी अच्छा रह सकता है। आपके भाग्य के सितारे भी अच्छे होंगे। आप लोगों की किस्मत चमकने वाली है। भोलेनाथ भी आप लोगों पर प्रसन्न होंगे। व्यापारी को व्यापार में अप्रत्याशित परिणाम मिल सकता है। आपके कुछ पुराने कार्य भी हल होंगे। आपके द्वारा की गई कड़ी मेहनत भी रंग ला सकते हैं। भागीदारों के सहयोग से आप अपने कारोबार में कुछ नया बदलाव कर सकते हैं। आपके द्वारा किए गए कड़ी मेहनत भी रंग ला सकते हैं तथा आपको जीवन में अचानक से धन प्राप्ति होंगी। आने वाले समय धन कमाने के नए साधन दे सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी सफलता मिल सकते हैं। आपका अटका हुआ रुका हुआ कार्य भी तेजी से आगे बढ़ सकता है। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के बड़े बड़े बदलाव हो सकते हैं। लव लाइफ से लेकर व्यापार और नौकरी के क्षेत्र में आपको अपार सफलताएं मिल सकती हैं। आप जीवन में लगातार प्रयास करते रहें। अगर आप मन लगाकर प्रयास करोगे तो बड़ी से बड़ी मुश्किलों में भी सफलता हासिल होंगी। आपके जीवन में सभी प्रकार के दुखों का अंत होंगे। पारिवारिक विवाद से दूर रहने की आवश्यकता है। आपके जीवन में आने वाले सभी प्रकार के दुखों का अंत होंगे तथा आपको व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ में काफी बड़े सुधार भी देखने को मिल सकते हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको जीवन में सतर्क रहने की जरूरत होगी। आपके ऊपर माता काली की कृपा दृष्टि रह सकती है। सच्चे मन से माँ काली की आराधना करके शुरू किया गया कार्य भी सफल होंगे। आपको जीवन में कई प्रकार की सुख समृद्धि की प्राप्ति होंगी। धन दौलत में बढ़ोतरी होंगी। आप कहीं से धन दान में निवेश कर सकते हैं जिनसे कि आपको अच्छा फायदा होगा। इस समय यात्राओं को करते समय आपको कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होंगी। आप अपने सभी कामकाजों में सफलता को हासिल कर सकते हैं। आपके आत्मविश्वास में बढ़ोतरी होंगी। लोग भी आपकी तारीफें कर सकते हैं। पैसों के साथ साथ आपकी इज्जत बढ़ सकती है। परिवार में सब लोग आपकी राय लेकर काम कर सकते हैं। जीवन में हर काम बहुत ही आसानी से करने में सफल होंगे। जीवन में अनेक प्रकार के सभी दुख दर्द दूर होंगे और आपको कुबेर देव जी की कृपा से आपका दाम्पत्य जीवन भी खुशी हो सकता है। विद्यार्थी वर्ग के लोगों को शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर नतीजे मिल सकते हैं। आपके घर में मेहमानों का आगमन हो सकता है। घर परिवार में खुशी में बढ़ोतरी होंगी। आपके व्यवहार में लचीलापन रह सकता है। सकारात्मक और बेहतर परिणाम भी आपको प्राप्त होंगे। जीवन में हर काम को आप बहुत ही आसानी से करने में सक्षम होंगे और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से जीवन में लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं। आप लोगों को आपके पास धन और वैभव की कमी को दूर करने के मौके मिल सकते हैं। शनिदेव जी के आशीर्वाद से आपके घर में खुशियां आ सकती हैं। दोस्तों के साथ नई योजनाएं बनाने के अवसर मिल सकते हैं। आपके भाग्य के लकीरें आसमान छूने वाली हैं। पदोन्नति और वेतन की वृद्धि होंगी। आपके मेहनत का पूरा पूरा लाभ मिल सकता है। प्रॉपर्टी में आपको लाभ हो सकते हैं। धन की अवधि में आपको सुधार होता हुआ दिखाई दे सकता है। पारिवारिक समस्याओं को दूर किया जा सकता है। आपके जीवन साथी और माता पिता का साथ आपको मिल सकता है। आप लव लाइफ में तेजी से प्रगति करते हुए आगे बढ़ सकते हैं। आने वाला समय आपके जीवन में नई खुशियों की सौगात लेकर आएगा। आपको जीवन में कई प्रकार के अच्छे और शुभ समाचारों की प्राप्ति होंगी। कोर्ट कचहरी के मामलों में फैसले भी आपके पक्ष में होंगे। आप अपने शत्रुओं पर विजय की प्राप्ति कर सकते हैं और कामयाबी को हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके दुखों और समस्याओं से छुटकारा मिल सकता है और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आर्थिक स्थितियां भी मजबूत होंगी। आपके सभी दुख दर्द दूर होंगे। नौकरी धंधे में प्रगति होंगी और किसी नए कार्य को करने के लिए आप प्रेरित हो सकते हैं। आपका भाग्य भी खुलेगा। आपको इस समय जीवन में कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकते हैं। आपके जीवन में नई सफलताएं मिलने के योग हैं। आपको अपने सभी कार्यों में पारिवारिक सहयोग मिल सकता है। आपको व्यापार और व्यवसाय सभी तरह के कर्जों से छुटकारा मिल सकता है। व्यापार और व्यवसाय में उन्नति के अवसर के योग बन सकते हैं।
मित्रों, माता दुर्गा की कृपा से आपके जीवन में आपको विशेष प्रकार से खुशखबरी हासिल होंगी। आप अपने धन दौलत में इजाफा कर सकते हैं। माता दुर्गा की कृपा से आपके शत्रुओं का नाश होने वाला है, आपके शत्रु परास्त होने वाले हैं और आपके जीवन में आपको अलग अलग क्षेत्रों से नई नई खुशखबरी मिल सकती हैं। आपको अपने सहयोगी, अपने पार्टनर और अपने जीवन में उन लोगों का सहयोग।